वॉलिवूड एक्ट्रिस सुनाक्षी सिनहा की शादी को अभी जादा समय भी नहीं हुआ और दो बार उनके प्रेगनेंट होने की खबर सामने आ चुकी है जी हाँ जब सुनाक्षी की शादी हुई थी तब भी यही माना जा रहा था कि शादी हडवडी में इसी लिए हुई है क्योंकि सुनाक्षी सिनहा प्रेगनेंट हो गई है तो अब एक बार फिर से एक्ट्रिस को देखते ही फैंस कयास लगाने लगे कि वो गुड नियूस देने वाली है दरसल शादी के तुरंद बाद जब सुनाक्षी हॉस्पिटल के बाहर स्पॉट हुई थी तो फैंस को लगा कि वो मा बनने वाली है हलाकि उस दौरान वो अपने पापा यानि शत्रुगन सिनहा की वज़े से अस्पिताल गई थी वहीं अब एक बार फिर से एक्ट्रिस को लेकर इसी तरह की अफ़वाए उड रही है अब सुनाक्षी मुंबई की एक रेस्टरुन के बाहर स्पॉट हुई है और उनकी ड्रेस देखते ही लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि वह प्रेगनिट है दरसलब सुनाक्षी को एक पोलका डॉट ड्रेस में देखा गया है और इस तरह की dress को pregnancy से जोड़ कर देखा जा रहा है हुआ यूँ कि जब अनुश्का शर्मा ने अपनी पहली pregnancy announce की थी तो उन्होंने ऐसी ही polka dot dress पहली थी उनके बाद वॉलिवुड की कई actresses ने इसी तरह की ही dress pregnancy के दोरान carry की जिसके बाद से इस dress को pregnancy announce करने का trend समझा जाने लगा वहीं अब सुनाक्षी को इस तरह की dress में देख कर लोग उन्हें pregnant समझ बैठे हाला कि सुना वे भी फिलाल pregnant नहीं है और वो इस वक्त अपने husband के साथ quality time spend कर रही है वैसे इनकी शादी में बहुत पंगा हुआ था पहले सुनाक्षी के पापा नहीं मानने फिर भाई पर end में पापा तो मान गए पर बड़े भाईया लब अभी भी नाराज हैं सुनाक्षी से